असलाम अलाइकूं असमा किचन में खुशाम दीर बिस्मिल्लाह रवाख्मान वहीम आग मैंने किचन में बहुत ही मज़ेदार किसम का फ्राइड चिकन कीमा बन रहा है बहुत ही टेस्टी टेस्टी सा यमी यमी सा चले आने शुरू करते हैं कैसे बनाते हैं उसके लिए तकरी मिनट बने टेमार्ट बैंट ले लिए लेस्टन चिलवा ले लिए हाफ टी स्पून नमस्क रंवी-बाइद्रू क्तिवी लावन लिए मैशा हम ती स्बधिने बून के खेंड़ी साल कीमा बन रहें जो मेरे चैनल पर नहीं है मेरे भेंबाई, मेरे फ्रेंड, मेरे यूटूब चैनल देखने वाले जिनने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मुझे जल्दी से मुबाइल उठाया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें बेल के बटन को क्लिक कर दें टाके मेरी आने वाली नही रैसिपि सबसे बहले के पास के पासँ जो मेरे पहले से सब्सक्राइबर है तकरिमा तकरीबां पको बने हैं したख़फ़ ने वाला है तहज किमा बनने आपके महमार आने वाले है, आपने कीमा बनाना है और आपको टेंशन लगी वी है तो फटा फट से 10 मिंट के अंदर रैडी कर सकते हैं चलिए कैसे करना है मैं इसको बनाँगी प्रैशर कुकर में इसमें मैंने पहले प्यांस दाना है लहसन डालेंगे किमाटर डाल दिया नमक चला गया जीरा चला गया हल्दी चली गई पुटी विलार मेच इसमें चला गया कीमाटर बिसमिल्लाएबर इसमें चला गया हाफ कप ऑल्डियो आइल कप इसमें चला जाएगा हाफ किलांस पानी का और इसको 10 मिंट के लिए हम रखेंगे प्रैशर कुकर को बन करके और इतना मज़े का कीमा रेडी करेंगे चले आई शिरू करते कैसे बनता है इसमें चला गया एक लाज पानी पास इसको कर देंगे लेट लगा देंगे इसको बिसमिल्लाएबर कि दस मिंट के बाद मिले दस मिंट के बाद मिले दस मिलेट को शुक्यों और बैल पजी शुरू हो गजिए अब हम कड़ेंगे फ्लेट को ओफ इसमिल्लाएबर कि मारा डडी होने वाल है और इसको बहुत ही अच्छे से अब भूण है जल चुका है लग्सन प्यास सब कुछ बल चुका है इसके साथ ही हम शामिल कर देंगे गरमसाला पाउडर एगरग बारिक कटी भी इसको अच्छे से वोनेंगे अजय को अजय को अच्छे से पांच में टॉल लगेंगे और कीमा पर रखेए देखें कीमा मुआ बहुत ही मासे का रखें अब इसमें चल गए हरी मिस्ट बारी कटी भी चाह से पांच अरत हरा दनिया बारिक कटावा अब इसको भीष करेंगे करेंगे और डिश आउट करेंगे अजय को मज़ेदार किसंका हमारे कीमा है रेटी हो गया चिकन का बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार अमीद करती हूं आपको मेरी रैसे भी पसंद आ रही है मेरा चैनल अच्छा लग रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कर करें सब्सक्राइब करें शेयर करें मुझे पनी द्वा में याद रखें अस्सलाब